तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को जिसका नाम है लीट कोचिंग और बेल आइकन वाला बटन दबाना मत भूलीगा क्योंकि आने वाले समय में इसी तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं दोस्तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक स्पेशल वीडियो डिट्यू लीट के बारे में जिन भी केंडिडेट्स को डिट्यू लीट के बारे में कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए वो इस वीडियो के जड़िये कम्प्लीटली नॉलिज ले सकता है इसमें हमने एक एक चीज़ को बताने की पूरी पूरी ट्राइ किया है तो होफुली आपके लिए ये वीडियो बड़ी इन्फॉर्मेटिव रहेगी तो बिना किसी देरी के चलिए सुरू करते हैं तो दोस्तो डिट्यू लीट में जो अब की बार लास्ट टाइम के बेसिस पर मैं आपकी बार बताऊंगा क्योंकि अभी तक तो कोई फोम या कोई भी डिट्यू की तरफ से इन्फॉर्मेशन आई नहीं है वो तो जून में आएगी दोस्तो पिछली बार जो डिट्यू ने चीज़े निकाली थी उसी बेसिस पर हम अभी आपके सामने डिसकस करेंगे तो दोस्तो मैं अभी आपके सामने पिछली बार का डिट्यू का जो व्राउचर है वो मैंने ओपन किया हुआ है तो दोस्तो ये जो है व्राउचर वो पि य्टेक प्रोग्राम लेटरल एंट्री इटमेंज के इवनिंग वाले जो बचे हैं जो इवनिंग में अडमिस्ट लेना चाते हैं और जो लेटरल एंट्री के थूरू ओर जू दोनों के लिए सेम ब्लाउचर निकाला गया था सेम एक्जाम होना था सीते अलग अलग थी तो दोस्तो इस पैटर्न से पिछली बार DTO ने एक्जाम कंड़क्ट कराया था कि दोनों के लिए सेम एक्जाम होगा, दोनों के लिए सेम मेरिट लिस्ट थी, ठीक है तो वाके चीज़े देखते है कि किस तरीके से DTO ने कराया था, तो दोस्तो इंपोर्टेंट डेट जो डेट कि स्पोांसर केंडेट के लिए, क्योंकि स्पोंसर केंडेट को अपना जो कुछ डॉकुमेंट करने होते हैं, वह 5 जूलाई था लास्ट डेट, और अड्मित का दो अवेलेबल थे, 9 जूलाई को दो की डे इट थी वह झोड़े जुनद si again के चोगजन Eli को लास टाइम तरशां जो मेरीट लिप्रर ले वही ती डिस्पले 17 जुलाई औ कि कि इसमें आपको रेंग और पता लगई थी 17 जुलाई को भी int uniform से काम हता है DTU में, 14 जुलाई को पेपर हुआ था, 17 जुलाई को उसका रिजल्ट आ गया था, और 1st round of counselling जो था, 23 जुलाई को था, और 2nd round of counselling 25 जुलाई को था, and 2nd round of counselling for all categories, last date of admission 17 जुलाई, display of vacant seats 6 अगस्त को, और spot round admission 14 अगस्त को थे, तो दोस्तों ये pattern पिछली बार का रहा था DTU का, और later entry वाले और evening वाले बच्चे दोनों के लिए यही एक pattern था, दोनों के लिए सेम चीज़ थी, तो दोस्तों सोनों के लिए सेम paper था, और किस तरीके से paper था ये, इसमें देखिए message रगारा दिये होए है, और इसके बाद जो हम चीज़े main है, वसी को लिए आपको लेकर आते हैं, तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं, जो DTU ने निकाला था, ये देखिए, दो प्रोग्राम थे DTU के पास में, सबसे पहला प्रोग्राम था B.TEC Evening Program और दूसरा था B.TEC Program Lateral Entry, तो दोस्तों, इन तीन प्रोग्राम के जरिये, DTU ने पिछली बार जो Admissions की Seats निकाली थी, वो इन दो प्रोग्राम में थी, दोनों B.TEC जो Diploma कर चुके हैं, 3 years, B.TEC Program to the Bright Candidates having 3 years Diploma, जोनके पास में Diploma हैं, वही बच्चे ही इन दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हैं, इवनिंग के लिए भी और लेटर लेंटरिंग के लिए भी, तो सबसे पहले हम इवनिंग वाले के बारे में बात कर लेते हैं, तो दोस्तों, इवनिंग में जो DTU ने निकाला है, वो किस तरीके से निकाला है, दोस्तों, उसमें 240 सीटे हैं, 4 ब्रांचिस में, मतलब 60 सीट चार ब्रांची में अवेलेबल हैं कौन सी चार ब्रांचों में Civil Engineering, Mechanical Engineering, Electrical Engineering and Electronics and Communication Engineering तो इन चार ब्रांचों में 60 सीटे अवेलेबल हैं 240 सीटे हैं अब वो किस तरीके से सीडियूल की गई हैं दोस्तो इसमें बताया हुआ है इस दिन में जो क्लासे होती हैं तो साम को 6 बजे से लेकर 9 बजे तक Monday do Saturday होती है और अगर कभी भी जरुत पढ़ती है तो holidays और Sundays को भी include कर लिया जाता है तो दोस्तों ये DTU ने बताया हुआ है और जो admission है BTEC Evening का वो दो कैटेगरी में होता है एक open category एक sponsored category दोस्तों open category उनके लिए है जो freshers है या company के थूँ कोई भी graduation नहीं करना चाते sponsored category में वो आते हैं जिनकी education जो है जहां पर वो काम कर रहे हैं diploma के बाद जिस भी organization में या company में वो काम कर रहे हैं वो उनकी education को sponsor कर रही है हो तो वो sponsored category में आते हैं तो दोस्तों जो आपकी 60 सीटे हैं उन 60 सीटों में से एक वरांज में 60 सीटे वो DTU ने रखी हैं 60 सीटों में से 40 सीटे open category के लिए हैं और 20 सीटे sponsor category के लिए हैं तो दोस्तों इस तरीके से DTU में admission में seat अलोटेड हैं उसके बाद ये seat matrix आपके सामने तो इसके बाद आप seat matrix देख लेंगे तो सभी 60 सीटों का division यहाँ पे आपको दिखाया हुआ है किस तरीके से किस पोल ये कितनी सीट अलोटेड है इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं ये था हमारा पहला evening category का program दोस्तों इसके बात करते हैं जिस भी branch में सीटे बच गई है वो निकाल दी गई है diploma वालों के later entry के लिए तो दोस्तों इसमें कौन कौन सी सीटे हैं देखे दो चीजों में नोंने निकाला हुआ है एक जो दिल्ली region से हैं एक outside दिल्ली region से हैं दिल्ली region में general SC, ST, OVC के लिए कितनी ब्रांचों में सीटे हैं पर इतनी अवेलेबल थी तो इसमें नोंने निकाला हुआ है BT Biotechnology, EE Electrical Engineering, ENE Environmental Engineering, EP Engineering Physics, PCT Polymer, PIE Production and Industrial Engineering दोस्तों इन ब्रांचे में इसने अब की बार सीटे निकाली थी तो यह सीट मैट्रिक्स आपके सामने गिवन है दिल्ली रिजन वालों के लिए और यह नीचे जो गिवन है यह है आउटसाइड दिल्ली वालों के लिए तो दोस्तों इस तरीके से इसने अब की बार सीटे निकाली थी और इसके बाद में यहाँ पर दिया हुआ है इसने सबी चीज़े दिल्ली रिजन केंडिटेट का इसने मतलब बताये हुआ है कि जिन्होंने डिपलोमा जो है वो दिल्ली से पास आउट किया है बिले ही हो वो कहीं पे भी रह रहे हो लेकिन डिप्लोमा चाहसे उन्होंने पास आउट किया है वहीं का वो रिजन मना जाएगा इसके बाद मैं एजुकेशन लो कालिफिकेशन और इलिजिबलेटी कंडिशन की बात करें एड़ीशन के लिए तो दोस्तों उन दोनों के लिए यह सबसे पहले ओपन केटेगरी के बात करो तो थ्री एयर का डिप्लोमा होना चाहिए किसी भी ब्रांच में और रिकगनाइजड होना चाहिए वो किसी भी टेकनिकल एजुकेशन के थ्रू या फिर एस एक्सपिरियंस की कोई रिक्वार्मेंट नहीं है लेकिन जो स्पोंस कि उसे 50 km के रेडियस पे हो तो यह इसने बताया हुआ है इसके बात करें लेटरल एंट्री प्रोग्राम के लिए उसमें भी आपके पास में थ्री एर रेगुलर डिप्लोमा होना चाहिए किसी भी ब्रांच में और उसमें भी एक्सपिरियंस आपको रिक्वार्ड नहीं है तो दोस्तो यह थी आपकी educational qualification क्या होनी चाहिए और बात करें अगर हम eligibility ही तो दोस्तो जो condition है पांच यह experience की वो डिटर्वाइन की जाएगी 1st of September 2018 तक ठीक है इसके बाद इसके इलावा जो है आपका जो डिक्लोमा है उसमें at least 60% marks होने चाहिए किसी भी CGPA है तो CGPA में जो भ अगर इंस्टीट्यूट ने आपका प्रोवाइड नहीं कराया है CGPA का पैटन तो इस ग्रेड के अपको डिया हुआ टेबल में आपकी CGPA परसंटेज में कनवर्ट करके देख लिया जाएगा तो दोस्तो यह था आपका पैटन किस तरीके से आपका होगा इसके बाद बात कर आपको जो है उनके लिए कितना रिजर्वेशन यहां पर अवेलेबल है वो दिया हुआ या आप देख सकते हैं इसके बाद अगर हम बात करें तो यह सब चीजे हैं उसके बाद एडमिसन प्रोसेस में सबसे पहले आपको ओनलाइन फॉर्म फिल करना होगा जो शे जोन से अ 11 जुलाई थी और 14 जुलाई को इसका अग्जाम था 17 जुलाई को रिजल्ट आ गया था उसके बाद में इसकी कांसलिंग होई थी कांसलिंग होने के बाद में एडमिशन हुआ था और जो आपका स्पोंसर के टिकरी वाले हैं उनको डोकुमेंट वगरा जो हैं वो समिट करने होते हैं समिट करने के बाद में आपको और जो एडमिशन के टाइम पे आपको एक जो फीस है उस वो डीडी के फॉर्मेट में लेके जाना होता है लास्ट टाइम का फीस ट्रक्चर अभी हम दे इसमें क्या था बीटेक इवनी प्रोग्राम सोपन केटिगरी और बीटेक प्रोग्राम लेटल एंट्री दोनों का सेम कंबाइन पेपर था कॉमन एंट्रेंस्ट एक्जाम था CEE के नाम से और अगर इसमें बाइचांस दो बच्चों की रैंक अगर सेम आ जाती है तो उसका जो decision लिया जाता है वो diploma की merit list पे लिया जाता है जिसके diploma में ज़्यादा marks होंगे उसके rank पहले consider करी जाएगी जिसके diploma में कम marks होंगे उसके rank जो है बाद में consider करी जाएगी इस तरीके से जो rules थे और common entrance exam का date ये था time ये था last time दोस्तो इसके अलावा ये जो है अभी RTI के तुरू सिलेवस मांगा गया है और DTU ने भी फिर अपनी website पर upload कर दिया है 2019-20 का जो सिलेवस है वो यहाँ पर DTU ने upload कर दिया है दोस्तो ये सिलेवस जो है last time भी यही सिलेवस था अब की बार भी इनोंने यही सिलेवस रखा है तो दोस्तो इस तरीके का सिलेवस जो है वो रहने वाला होगा लेकिन लास्ट time क्या हुआ था डीटीयो में वराउचर में मैंने आपको सिलेवस सायद बताया नहीं है दोस्तो वराउचर में जो दिया हुआ था last time वहम अभी देख लेते हैं last हैं इन्होंने गई सकते हैं आराम से इन्होंने जो सुलेज। रिखा हुआ है उसमें मैज सरीजनिंग फिजीक्स केमिस्ट्री के कुछ टॉपिक्स भी नहीं निखे हुए हैं तो ये शी आरही तो यह शी ही बाएं प्रों पर समें भी दे तो यह शीने डाली थी लेकिन जब ह गए थे लास्ट टाइम तो उसमें क्या हुआ था होहां पे केवल और केवल कॉइन्टीटेटी एप्टिटीटूड और अडवांस मैध के ही कुश्चन हमें देखने को मिले थे टोटल सो प्र आये थे वो सारे कुश्चन वहां पर मैच के थे तो दोस्तों कोई भरोसा नहीं ह DTU के सिलेवस का तो अभी जो DTU ने सिलेवस डाला है हो सकते है अब की बार इसने पहले ही सिलेवस डाल दिया है अब की बार सिलेवस यही आए तो दोस्तो यह सिलेवस इसने अब की बार अपनी वेब साइट पर अफ्लोड कर दिया है तो आप इसके तूर्व एक बार गो थू हो जाएं तो दूस्तों इसके बाद हम बात करें अगर कि यह फस्ट राउंड सेकेंड राउंड में दिया हूए डेटेल से आप देख सकते हैं इसके बाद फीज ट्रक्चर की बात करते हैं जो फीज ट्रक्चर में जो इवनिंग का प्रोग्राम था उसमें उने फीज ट्रक्चर को डिवाइड किया हुआ है अलग अलग पार्स में हम टोटल पर जाके देखते हैं टोटल में जो हब से फस्ट ये की फीज थी वह एक लाख नब्य हजार रुपे ये था आपका फीज ट्रक्चर प्रोगाम लेटर लेंडरी वालों के लिए इसके लावे इन्होंने फी कंसेशन के लिए बताया हुआ है जो एकोनोमिकली वीकर से विलॉम करते हैं उनके लिए बाद में फीज कंसेशन भी अवेलेबल कराया जा पंदर दिन के बाद और एक महीने से पहले कराते हैं तो आपको 80% होगा एक महीन पंदर नौट मोर दें 15 डेज आफ्टर देट लेट ओव डेट और दें 30 तो 50 परसेंट होगा और 30 दिन के बाद में कोई रिफंड नहीं होता है दोस्तों इसके बाद अगर हम बात करें डॉ दोकुमेंट्स में आपको सबसे पहले तो जो एड्विशन की टाइम पर लेकर जाना है वो एक लाग 18,000 रुपे का डीडी लेकर जाना है किसके फेवर में बनवाना है रजिस्टरां डेली टेक्नोलोजिकल एमिवर्सिटी के फेवर में बनाना है पेबल एट न्यू देली आपके उस अभी मार्सिट लेकर जानी है डिप्लोमा की सर्टिफिकेट लेकर जाना है से अगर आओ तो भी सी या डिसाइबलिटी आपके पास है तो उसका सर्टिफिकेट आपको ले जाना है किसके अकोडिंग नीचे जो इसी ब्राउचर में एन एक्जर 3 करके दिया एन एक्जर 5 में दिया हुआ है हम अब नीचे चलेंगे तो देखेंगे यह था स्पोंसर कैटिगरी के लिए और इवनिंग प्रोग्राम और बीट्टेक लेटरल एंट्री प्रोग्राम के लिए आपको डीडी लेकर जाना है अपना जो ऑनलाइन सब्मिट किया अपने एप दोस्तों यह था आपका इस तरीके से कंडिडेट्स एडमिट्टेट इन बीटेक प्रोग्राम लेटल एंट्री जो लेटल एंट्री में अड्मिशन लिया है अगर उनके पास में अविलेबल नहीं है फीज तो 33,000 जो है वो पहले समिट करना होता है नहीं तो उनका अड्म आपको साथ में अग्जामिनेशन का इनग्जर 1 से मतलब नहीं था एनग्जर 2 नो अब्जेक्शन सर्टिफिकेट जो एंप्लोई काम कर रहे है किसी और्गिनाइशन में एनग्जर 3 है ओवीची कंडिडेट्स के लिए एनग्जर 4 एडिसाबिटी के लिए एनग्जर 5 है म निकालेगा उसका जो पैटर्न होगा वो भी जी तरीके का रहने वाला होगा 11 जून लास्ट टाइम डेट थी तो हो सकता है जून में सेकंड वीक ऑफ जून में ही अब की बार गी एक्जाम के डेट निकले दोस्तों बीटेक इवनिंग में जो के लिए मैं कुछ बता देना च किया है दोस्तों सभी जो डेटियू इवनिंग के कैंडिडेट्स अभी वहाँ पर अवेलेबल हैं उन्होंने कोर्ट में एक केस किया है डेटियू के अगेंस्ट जाकर कि डेटियू ने हमें धोका दिया है एक तरीके से बोलकर कि ये जो इवनिंग प्रोग्राम है ये नहीं है भी तो कुछ नहीं कह सकते लेकिन वाइस चैंसलर ने जो बोला है कि डिगरी सभी जगा वैलिड है डिगरी रेगुलर है लेकिन फुल टाइम नहीं है ऐसा ये लोग बोल रहे है रेगुलर है फुल टाइम नहीं है इसका मीनिंग क्या समझ आता है वो तो हम भी नहीं कह सकते क्योंकि regular है तो full time होता ही होता है regular नहीं regular और part time का तो कोई मतलब भी नहीं बनता ये बोलते हैं कि regular है लेकिन part time है regular है लेकिन full time नहीं है इस तरीके का यह जो रिजम दे रहे हैं court में case चल रहा है देखते हैं क्या होता है तो दोस्तों मैं suggest करूँगा evening candidate जो evening में admission लेने जाने वाले हैं या admission लेने की सोच रहे हैं जिनके पास में अभी job है या जिनकी placement हो चुकी है diploma में वो ही सोचे evening में जाने के लिए क्योंकि अभी ऐसा कोई confirmation नहीं आया है कि आपको degree full time मिलेगी दोस्तों part time degree fresher candidate के लिए कहीं भी valid नहीं है ये भी आप जानते हैं इस मेर से better जानते होंगे तो दोस्तों अगर आपके पास में job है तभी आप इसके लिए आगे proceed करें लेटल एंटरी में अगर आपको admission मिलता है तो बहुत ही बहुत अच्छी बात है क्योंकि उससे अच्छा तो कोई option हो ही नहीं सकता लेकिन evening program में अभी कोई you can say confirmation नहीं है कि आपको degree जो है वो आपको valid मिलेगी क्योंकि part time degree आज के time में professor candidate के लिए कोई माहिने नहीं रखती है कोई नहीं पूछता है और कहीं भी आप बैठने लायक नहीं होते हो कोई भी exam में PSUs नहीं लेती है government exam नहीं गेट में आप नहीं बैठ सकते हो ऐसा होता है तो part time के लिए तो government ने भ otherwise अगर आप pressure हैं और evening में लेने की सोच रहे हैं तो इससे better option आपके लिए कोई और हो सकता है यह better option नहीं होगा according to us तो दोस्तो इस चीज को ध्यान में रखते हुए आप अपने future को decide करें अपने career को decide करें and all the best from our side इसके अलावा हम अभी एक series लेकर आने वाले है reasoning और quantitative aptitude के लिए तो उसके लिए वेट करें दोस्तों वह भी हम अभी वीडियो डालना start कर देंगे उन candidates के लिए जो online पढ़ना चाहते हैं तो यह था हमारा जो DTU के हम पर हमने वीडियो बनाई इसके अलावा यह हमारे genius coaching center की website है lead coaching.com नाम से कोई भी जानकरिया आपको चाहिए तो आ पूछ सकते हैं comment में पूछ सकते हैं कुछ भी तो यह थी आज की हमारी वीडियो DTU lead के लिए DTU lead candidates के लिए evening में जाना चाहते हूं या later landry में जाना चाहते हूं so all the best for your exam for every lead which you are giving thank you so much